हेलो स्टूडेंट, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे हूँ, बेहतर हूँ। अगर हमें जल प्रबंधन के बारे में पूछा जाए और एग्जाम में आरएस की जो मेंस एग्जाम होती है उसमें, तो हम क्या लिख दें उसी एग्जाम के पेपर में ताकि एग्जामिनर उसको पढ़ के भी नंबर दे सकते हैं, है ना। तो हर आदमी लिखता है, लेकिन उसके बाद में भी हमें क्या क्या लिखना चाहिए वो देखना। हमें पता है कि राजस्थान में जल का सबसे बड़ा महत्व है, लेकिन उसकी कोटेशन क्या होती है वो देखना। इसमें ये लिखा हुआ है कि घी ढूंढे तो मारो कहनी बिगड़े, यानी घी ढूंढने से मारो कुछ भी कोनी बिगड़े। पानी ढूंढे तो मारो जियो जल जाए, कि पानी ढूंढने से मारो जीवन ही जल जाए। पानी सु पसला पके पके फूला रो ढेर, यानी पानी जद पानी हो ना तो फल भी पके, पसला भी पके और फूला को ढेर भी लागे। पानी जद रूठे तो धरती पर धरती पर अंधेर। तो इस इस पंक्ति को तो इन पंक्तियों के माध्यम से तो आप पानी की महत्ता को बता सकते हैं, महत्व को समझा सकते हैं, है ना, चंद पंक्तियों के माध्यम से। अगर आपको 50 वर्ड में लिखना है कुछ आंसर तो वहां क्या कर सकते हो, ये ये पंक्ति लिख के उसके बाद में उसके नीचे जल के बारे में, यानी इतना प्रतिशत किस प्रकार से क्या नहीं है, है ना, वो वो बता सकते हैं। अब इसी पंक्ति को अगर हम हमको किसी और जगह काम में लेना है तब क्या करना है, तो वो देखना, यहां पैसे लगा लो, पैसे पैसे ढूंढा तो मारो कहीं नहीं बिगड़े, यानी कुछ ही ना बिगड़े, ठीक है। अब यहां लगा लो समय, समय कि समय समय ढूंढा तो मारो जीवन बिगड़े, जीवन जल जाए, ऐसे ऐसे बन गया, जीवन जल जाए, है ना। यहां भी समय लगा लो, समय सु फसला पका है, यानी समय के अनुसार फसल पकती है। फल फूला रो ढेर, और फल फूला रो ढेर वो समय के अनुसार होता है। अब यहाँ क्या लगाओगे, या समय लगा लो। अब क्या लगाओ, समय, समय, ठीक है, ठीक। समय जद रूठे तो जीवन अंधेर, यहां ऐसे लिख लो, जीवन अंधेर, है ना। तो ये इस प्रकार से आप बना सकते हो पैसे और समय का क्या महत्व है। सबसे ज़्यादा वक्त का है कि जब वक्त अपना फैसला लेता तो बड़े बड़े जज भी फेल होते हैं वक्त के सामने। तो वक्त के फैसले, तो इस पंक्ति को इस प्रकार से लिख सकते हैं कि पैसे डूड़ा तो मारो कहनी न बिगड़े, यानी पैसे जब बर्बाद होता है तो मारो कुछ ना बिगड़े। समय डूड़ा तो मारो जियो जल जाए, अगर समय ही नहीं रहा हमारे पास में तो सब कुछ जियो जल जाता है, जीवन ही नष्ट हो जाता है। तो समय सु फसला पका, यानी समय के अनुसार फसल पका, फल फुलारो ढेर, यानी फल फुलारो ढेर, ठीक है, समझ गए। समय जद रूठे तो जीवन अंधेर, समय जद रूठे तो जीवन है अंधेर। तो ये है जीवन का महत्व। हमारे जीवन में सबसे ज़्यादा महत्व है पानी, समय। अगर इन ये बराबर हमारे जीवन में अगर महत्व दे रहे हैं हमको और हम इनको भी, तो हमारे जीवन में कभी भी किसी भी चीज़ की कमी नहीं थी। कि समय से ही सब कुछ होता है, समय के अनुसार, और पानी उसका सबसे बड़ा तत्व है। तभी तो हम हमको बार बार पानी के बारे में पूछा जाता है, एच टू के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी बाहरी जल पूछ लेता है कि बाहरी जल का क्या उपयोग है। तो ये यही तो कारण है कि जल की क्या महत्व है वक्त के अनुसार। Thank you, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. कैसा लगा हमारा जो आपको, जैसे मान लो इस पानी वाले को जो पानी की महत्व है, जल ही जीवन पे अगर निबंध आ जाए तो वहाँ भी आप इन पंक्तियों के काम में ले सकते हो। Thank you, all the best.